प्रवरी की एंड में 22 फरवरी को अधिया थी मेरे पास उन्हें पिक्चर यही थी उन्हें तकलीव यही थी कि उन्हें बुखार नहीं शोड़ रहा था और इस हिसाब से वो काफी डाक्टर से दवा ले चुके थे उनके पास तक्रीबन सब केस्टें की हुई थी उन्हें मलेरिया की टाइफ़ाइड की और भी बहुत सी टेस्टें सब की हुई थी मगर फिर और चेस्ट इंफिक्शन भी था उसे तो मैंने उन्हें एश आईवी ए बखन वालों ने लिए और उसके बाद वो पाजिटिव आगई और मुझे एक लू मिला धचका भी लगा कि इतने चोटे बच्चे में 16 माँ की बेबी में इस्टिय यही थी कि उसे बहुत से डाक्टरों ने ट्रीट किया था शी वेंट टो पीडियर्टिशन साल सो तो उसके बाद मुझे एक लू मलाके हो सकता है जो बेबी मेरे बेबी आ रहे हैं मेरी डेली प्रेक्टिस में रूटिन प्रेक्टिस में जाओ एशायवी करवा की आओ जाओ एशाई भी करवा किया आओ तो पंदरा दनों में पंदरा बच्चे पाजिटिव आ गए प्रम पीपी एशाई और पांच आ गए आगा कान से यानि 24 अपरेल को जब यह सदन आउट ब्रेक हुई न्यूज में आगई यह बात तो 20 उस वक्त मेरे पास पेशेंट्स थे इन हैंड और अभी वो मेरा सिलसला चल रहा है अचासी तक मेरा नंबर गया है 85 पेशेंट्स वुच आएव एड़ इंटिफाइड रॉंग ली 85, 20 फ्राम हागा खान, 65 फ्राम पीपी एशाई लारकाना में जो स्क्रीनिंग केम्प है, वहां पे वो जाते हैं इलाज के लिए उसके इलावा जो स्क्रीनिंग केम्प रतोदरों में लगी हुई है, उसकी फिगर आज 600 से तजावज कर चुकी है तक्रीबन 700 से, मेरा केसिस मिला के 700 से तजावज कर चुका है और पहले दिन जैसे ये मैंने अन अर्थ की थी बात और आइडेंटिफाइड की थी तो दूसरे दिन पर आये थे एड्स कंट्रोल प्रोग्राम वाले, सेसीप वाले, लाटकाना से डाक्टर होलाराम साब यहां आये थी उन्होंने आते ही मुझे इस बात को, मेरी रपोर्ट्स को यूं करके पेंग दिया कि यह हम नहीं मानते अच्छी बात है आप ना मनें, किस बैसे पे नहीं मानते का, कि हम अपने तरीके से करते हैं, हमारी डवल्यू शो रेकमेंडेट किट्स हैं सेसीप वालों के पास, सिंध एड्स कंट्रोल प्रोग्राम वालों के पास, हम उन किट्स पे करते हैं, अगर उसमें वो चीज आई तो हम मानेंगे, नहीं कि नहीं मानेंगे मैंने का, आप शक्क के बन्याद पर आप के सकते हैं, बागी रिजेक्ट करना आपका काम नहीं है पिर उन्होंने जब अपने हाथों से आके यहां पर स्क्रीनिंग केम्प लगाई और वो भी मेरे ही कहने पे, सिंध गॉर्मेंट ने इस चीज का नोडिस लिया, हैल्थ सेक्रेटरी ने इस चीज का नोडिस लिया, कि यूज नंबर है आगया है पाजिटिव कम्यूनिटी में कितने केसिज हैं जो अभी और मौजूद हैं और इन्हें आप आइडेंटिफाय करें, स्क्रीन आउट करें और उसका पता लगाएं, यह आपका काम है, सिंध एड्स कंट्रल प्रोग्राम वालों का काम है